अज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अपने ओप्रफोन में Accessibility menu कैसे हटाएं या फिर अपने फोन से Accessibility shortcut button कैसे हटाएं तो अगर आपके ओप्रफोन में नीचे ये तीन डॉट वाला shortcut menu आ रहा है Accessibility menu आ रहा है तो इसे कैसे हटाएं इसके लिए आप अपने ओपो फोन में settings open करिए फोन के setting में नीचे आईए नीचे आने पर आएगा ये additional settings इस पर click करिए यहाँ पर आने के बाद अब नीचे ये accessibility आएगा इस पर click करिए और उपर ये general आएगा तो अगर आपका vision या फिर hearing interaction select है तो उपर ये general पर click करिए general में नीचे ये accessibility menu आएगा इस पर click करिए अगर आपको ये setting में नहीं मिलेगा तो इसके लिए जब ओपो फोन में आप settings open करेंगे तो setting में उपर आएगा ये search तो ये search setting पर click करिए type करिए accessibility और search में ये accessibility menu आएगा इस पर click करिए उसके बाद नीचे फिर से ये accessibility menu पे किलिक करिए नीचे ये shortcut आएगा accessibility button तो ये आपका on है तो इस button पे किलिक करिए इसे बंद करिए इसे बंद करने के बाद आपके phone में नीचे चेक करिए अब ये accessibility या फिर ये shortcut button hide हो गया है तो इस तरीके से आप अपने फोन में ये accessibility बटन या फिर ये shortcut बटन हटाएं अगर आपको ये वीडियो पसांद आई तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें